नमस्कार साथियों, मैं Lokesh Sherawat Lord Krishna coaching centre के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। और आज का हमारा टॉपिक है ग्लोब। ग्लोब क्या होता है? ग्लोब जिस प्रकार से हमारी पृथ्वी है, जैसी हमारी पृथ्वी दिखती है, उसी हिसाब से एक छोटा एक वस्तु बनाई गई है। ग्लोब उस तरीके के जैसी हमारी पृथ्वी बाहर से दिखने में लगती है, उसी प्रकार से एक वस्तु बनाई गई है और उसे कहा जाता है ग्लोब। आपने प्रिंसिपल रूम वगैरह में देखा भी होगा, ठीक है। अब ग्लोब पर आपने कभी देखा होगा दो प्रकार की रेखाएं होती हैं। एक रेखाएं तो होती है ग्लोब पर इस तरीके से और एक रेखाएं होती है ग्लोब पर इस तरीके से, ठीक है। जो रेखाएं ग्लोब पर पश्चिम से पूरब, देखो एक चीज दिमाग में रखनी है, चाहे आप रीजनिंग का पेपर सॉल्व करो या फिर मैथ करो या GEOGRAPHY पढ़ो, जब भी हम पेपर में बैठते हैं तो हमारे लिए जब दिशा देखते हैं ना उत्तर दक्षिण, क्योंकि कई बार क्वेश्चन आता है कि ग्लोब पर खींची गई पश्चिम से पूरब रेखाएं या पूरब से पश्चिम रेखाएं, ठीक है, कौन सी होती हैं, तो दिशा के लिए एक ही बार में याद कर लो। अगर हम इस तरीके से पेपर दे रहे हैं, भले ही हमारा मुंह किसी भी दिशा में है, हमें कुछ याद नहीं रखना, सिर्फ ये याद रखना है। अगर हम यहां पर मान लो ये है, ये कोई पेपर है, ठीक है, तो मैं यहां पर इस पेपर के सामने इस तरीके से, तो मेरे लिए ये उत्तर दिशा है, ठीक है, ये दक्षिण है, ये पूर्व है और ये पश्चिम है, ठीक है। अब याद कैसे करना है, अगर मान लो मैं आपके सामने हूं तो मेरे लिए, अब मेरे लिए ये मेरी उत्तर दिशा है, इससे नीचे दक्षिण है, इस साइड में पूर्व है, एक पश्चिम है। मतलब ये रखना है कि हमारे जो सामने है ना उसमें ऊपर वाली दिशा उत्तर याद रखनी है, ठीक है। क्वेश्चन क्या आता है, क्वेश्चन आता है कि भाई ग्लोब पर खींची गई पश्चिम से पूरब रेखाएं कौन सी हैं या उत्तर से दक्षिण रेखाएं कौन सी हैं, इस तरीके से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। अब जो ये रेखाएं, ये दोनों की दोनों ऐसे भी और ऐसे भी, ये दोनों की दोनों रेखाएं एक ही ग्लोब में खींची हुई रहती हैं, ठीक है। जो ये रेखाएं हैं ये पश्चिम से पूरब हो गई, ये पूरब से पश्चिम हो गई, इन रेखाओं का नाम है अक्षांश रेखा, ठीक है। और जो ये रेखाएं हैं इन रेखाओं का नाम है देशांतर रेखा। अक्षांश रेखा और देशांतर रेखा। अक्षांश और देशांतर रेखा भले ही आपने कितनी भी बार पढ़ ली हो, लेकिन आज जो पढ़ लोगे भूलोगे नहीं कभी भी, गारंटी के साथ, ठीक है।
ये अक्षांश रेखाएं हैं। अक्षांश रेखा और देशांतर रेखाओं में पहले तो अंतर समझने के लिए उत्तर दक्षिण सारा का सारा एक चीज में क्लियर हो जाएगा। अक्षांश का जो पहला वर्ड है वो है ए और देशांतर का है द. जब हम ए लिखते हैं तो ए लिखने के साथ ये पहले वर्ड की लाइनों को सीधी कर दो, ठीक है। ये कैसे हो गई? पश्चिम से पूरब या पूरब से पश्चिम। और जब द लिखते हैं तो द के बाद द वाली लाइन को सीधी कर दो, उत्तर से दक्षिण या दक्षिण से उत्तर, ठीक है। अगर उत्तर से दक्षिण आ जाए तो देशांतर और पश्चिम से पूर्व आ जाए तो अक्षांश, ठीक है। एक चीज क्लियर करनी है कि भाई पूरब से पश्चिम ग्लोब पर खींची गई पूरब से पश्चिम समानांतर रेखाओं को क्या कहा जाता है? अक्षांश रेखा, ठीक है। समानांतर रेखाओं को किस तरीके से, पहले हम अक्षांश के बारे में थोड़ा सा आपको बताऊं। जैसे एक बॉल होती है, बॉल के बीचों बीच में एक छल्ले के टाइप में, एक चूड़ी के टाइप में एक बीचों बीच में रेखा हो गई, वो उसके बाद फिर कुछ दूर और ऊपर, फिर कुछ और ऊपर, कुछ और ऊपर, समान दूरियों के साथ ऐसे छल्ले से बने हुए होते हैं, ठीक है। जैसे ये एक हो गया, इसके ऊपर दूसरा, तीसरा, इस तरीके से ये अक्षांश रेखाएं होती हैं, ठीक है। और इनके बीच में जो दूरी होती है वो समान होती है, ऊपर से नीचे तक समान अंतर होती है, इसलिए इन्हें कहते हैं समानांतर अक्षांश रेखाएं या समानांतर रेखाएं। ग्लोब पर खींची गई समानांतर रेखाएं कौन सी होती हैं? अक्षांश रेखाएं, ठीक है। जो देशांतर होती हैं वो समानांतर नहीं होती, उनमें समान अंतर नहीं रहता, और अक्षांश रेखाओं में अंतर कैसा रहता है? समान, ठीक है। अब सुनो, समांतर रेखाएं होती कितनी है। मैं यहां पर आपसे एक चीज पूछता हूं कि ये कितने डिग्री का एंगल है? 90 डिग्री, ठीक है। अगर मैं इसके बिल्कुल बीचों बीच कोई लाइन खींच दूं, ठीक है, कितना हो गया? 45। इसके भी बीचों बीच कर दूं साढ़े तेईस, उसके भी बीचों बीच, मतलब मेरे कहने का मतलब है ये कहीं पर एक डिग्री एंगल होगा इसके बीच होगा, ठीक है। तो यहां तक जाते जाते कितने डिग्री हो गई? एक दो तीन चार, ऐसे एक पे नब्बे, नाइन्टी। तो इस तरीके से एक से, अब इसमें क्या है इस ग्लोब में, अब हम यहां पर आते हैं, यहां पर यह पृथ्वी है, पृथ्वी के बीचों बीच एक रेखा खींच दी, ठीक है। और एक रेखा के बाद प्रत्येक एंगल पर ये एक है, इसके बाद दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, ऐसे कर करके एक एक रेखाएं खींच रखी हैं। और जो लास्ट वाली रेखा है वो रेखा नहीं खींचकर लास्ट में खाली छोड़ रखा है। तो उस तरीके से 89 नवासी रेखाएं ऊपर हैं और इसी तरीके से एक एक लाइन पे प्रत्येक एंगल पे एक दो तीन चार करके नवासी रेखाएं ही हैं नीचे, और एक रेखा है बीचों बीच में। 89 नवासी रेखाएं ऊपर हैं, नवासी रेखाएं नीचे हैं, और एक रेखा ये है जिसे कह रहे हैं जीरो डिग्री अक्षांश, ठीक है। अब ये कितनी हो गई, 89 ये, 89 ये और 1 ये, ठीक है, कितनी हो जाएंगी, ये हो जाएंगी 179, ठीक है। अब इन्हें कहते हैं अक्षांश रेखा। अगर क्वेश्चन आए कि भाई अक्षांश रेखाओं की संख्या कितनी है, तो अक्षांश रेखाओं की संख्या है एक सौ उन्यासी। अक्षांश रेखाओं की संख्या कितनी है, एक सौ उन्यासी। इसके बाद ये तो हो गई अक्षांश रेखाएं। अब कई बार क्वेश्चन पूछ लेता है कि भाई अक्षांशों की संख्या कितनी है। अक्षांश, अक्षांश रेखा और अक्षांश, इन दोनों में अंतर है। ये दोनों रेखाएं खिंची हुई हैं, ये तो हो गई अक्षांश रेखा, और ये इनके बीच का जो स्पेस है इसे कहते हैं अक्षांश। अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी को कहते हैं अक्षांश, ठीक है। अगर पूछ ले आपसे अक्षांशों की संख्या कितनी है, तो अक्षांशों की संख्या आएगी 180। एक सौ उन्यासी तो है अक्षांश रेखा, अक्षांश रेखा। अगर क्वेश्चन आ जाए अक्षांश कितने हैं, तो अक्षांशों की संख्या है 180। बोला जी 180 कैसे हो सकती है, 180 हो सकती है। देखो ये एक बीचों बीच लाइन है, ठीक है, ये जीरो डिग्री अक्षांश है। इसके बाद ये इस तरीके से रहेगी और जो 90 डिग्री है यहां पर, यहां आते आते लाइन नहीं है, इस तरीके से होते होते 79 ऊपर हो जाएंगी और 79 नीचे, और इनके जो बीच का गैप बनेगा ना वो बन जाएगा 180। मतलब ऊपर वाला भी एक जुड़ेगा, ऊपर वाला भी गैप माना जाएगा और नीचे वाला भी। अगर अक्षांश आ जाए तो अक्षांशों की संख्या 180 और अक्षांश रेखाओं की संख्या कितनी है, एक सौ उन्यासी, एक सौ उन्यासी, ठीक है। क्वेश्चन क्या आता है, ग्लोब पर खींची गई पश्चिम से पूरब की तरफ समानांतर रेखाओं को क्या कहा जाता है, अक्षांश। क्या कहा जाता है, अक्षांश। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन क्या आता है कि भाई अक्षांश रेखाओं की संख्या कितनी है, अक्षांश रेखाओं की संख्या है एक सौ उन्यासी, अक्षांशों की संख्या कितनी है, 180। अक्षांशों की संख्या 180 और अक्षांश रेखाओं की संख्या एक सौ उन्यासी।
अब इन रेखाओं में से, इनमें से कुछ लाइनों को डार्क किया हुआ है, गहरी किया हुआ है, कुछ लाइन डार्क कर रखी है, गहरी कर रखी है, और उन लाइनों में क्या है, सबसे जो बीचों बीच रेखा है, जो सबसे बड़ी बीचों बीच रेखा बनेगी, उसका नाम है विषुवत रेखा या भूमध्य रेखा। विषुवत रेखा या भूमध्य रेखा। इसके बाद क्वेश्चन आता है कि हमारी पृथ्वी को कितने गोलार्धों में बांटा गया है। देखो गोला अर्ध क्या होता है, आधा गोला, गोला अर्ध, ये पूरा खींच रख बना रखा है मैंने, ये हो गया गोला। अगर इसके बीचों बीच रेखा खींच दें तो ये क्या हो गया, आधा गोला ऊपर वाला, आधा गोला नीचे वाला। ठीक है, ऊपर वाले को कहेंगे उत्तरी गोलार्ध, उत्तर की तरफ है तो उत्तरी गोलार्ध। अगर दक्षिण वाले की बात करें तो दक्षिण वाला है दक्षिण गोलार्ध, उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध। अब इस उत्तरी गोलार्ध में इससे ऊपर वाला ये उत्तरी गोलार्ध है, इस जीरो से नीचे वाला इसका नाम क्या है, दक्षिणी गोलार्ध। उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध। क्वेश्चन क्या आता है, जीरो डिग्री अक्षांश को किस नाम से जाना जाता है? विषुवत रेखा या भूमध्य रेखा। जीरो डिग्री अक्षांश को किस नाम से जाना जाता है? विषुवत रेखा या भूमध्य रेखा। साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को किस नाम से जाना जाता है? कर्क रेखा। साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को या उत्तरी कोण को किस नाम से जाना जाएगा? कर्क रेखा। एक साढ़े छियासठ डिग्री उत्तरी अक्षांश को आर्कटिक रेखा या आर्कटिक वृत्त, ठीक है, आर्कटिक रेखा या आर्कटिक वृत्त। ऐसे ही नीचे साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश को, इससे नीचे वाले का नाम दक्षिणी अक्षांश, साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश को मकर रेखा, ठीक है, यहां पर साढ़े छियासठ है, साढ़े छियासठ डिग्री दक्षिणी अक्षांश को अंटार्कटिक रेखा, और ये है उत्तरी ध्रुव और ये दक्षिणी ध्रुव। 90 डिग्री उत्तरी अक्षांश को उत्तरी ध्रुव और 90 डिग्री दक्षिणी अक्षांश को दक्षिणी ध्रुव। 90 डिग्री उत्तरी अक्षांश को उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी अक्षांश को क्या कहा जाता है? दक्षिणी ध्रुव, ठीक है। इसके बाद क्या क्या क्वेश्चन आते हैं, देखो दो अक्षांश रेखाएं हैं, मान लो ये जीरो डिग्री अक्षांश है, इससे ऊपर एक यहां पर रेखा है एक डिग्री अक्षांश, ठीक है। अब इन दोनों के बीच की जो दूरी है ये, ठीक है, इन दोनों के जो बीच की दूरी है इसे क्या कहा जाता है? क्वेश्चन बहुत बार आता है कि दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी को क्या कहा जाता है? दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी को कहा जाता है जोन, ठीक है। दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी क्या कहा जाता है? जोन। एक मिनट में समझो, ये जोन यहां पर कहा जाता है, इस जोन के बीच में जो दूरी होती है वो कितनी होती है? 111 किलोमीटर। 111 किलोमीटर। दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी को जोन कहा जाता है और ये दूरी कितनी होती है? 111 किलोमीटर। एक ही बार में मैं आपको एक याद करने का वो बताऊं तरीका। देखो यहां पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि ग्लोब पर 111 किलोमीटर होती है। ग्लोब पर 111 किलोमीटर नहीं होती। जो 111 किलोमीटर कहां पर होती है? ये होती है पृथ्वी पर। पृथ्वी पर 111 किलोमीटर होती है। कैसे होती है 111 किलोमीटर पृथ्वी पर? अगर जैसे एक पटवारी के पास आप जाते हैं तो पटवारी के पास देखते हैं एक चद्दर में पटवारी पूरे शहर को बना देता है, पूरे शहर को एक चद्दर में बना देता है। तो उसी तरीके से वो बता देता है कि ये प्लाट इसकी है, ये घर इसका है, ये खेत इसका है, सारा कुछ बता देता है। ठीक है, अब क्या प्लाट में खेत घर होता है? नहीं होता, तो वो ग्राउंड लेवल पे होता है। तो ऐसे ही यहां पर जो चीजें दिखाई गई हैं, ये चीजें अगर हम ग्राउंड लेवल पे आके बात करें तो ग्राउंड लेवल पे 111 किलोमीटर की दूरी होती है दो अक्षांश रेखाओं के बीच में, दो अक्षांश रेखाओं के बीच में। और इस दूरी को कहा क्या जाता है? जॉन। इस दूरी को क्या कहा जाता है? जॉन। यहां तक कितने क्वेश्चन बनेंगे मैं एक बार थोड़ा सा क्विक रिवीजन कराता हूं, उससे आगे नेक्स्ट टॉपिक छोटा सा और है उससे भी बताएंगे कि भाई दो अक्षांश रेखाओं के बीच में दूरी कितनी होती है? 111 किलोमीटर। दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी को क्या कहा जाता है? जॉन। जीरो डिग्री अक्षांश को क्या कहते हैं? विषुवत रेखा। साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को कर्क रेखा। साढ़े छियासठ डिग्री उत्तरी अक्षांश को आर्कटिक रेखा। साढ़े छियासठ डिग्री दक्षिणी अक्षांश को अंटार्कटिक रेखा। देखो नब्बे डिग्री उत्तर में है तो उत्तरी ध्रुव, नब्बे डिग्री दक्षिण में है तो दक्षिणी ध्रुव। क्लियर। जो मध्य में है उसका नाम भूमध्य रेखा, जो मध्य वाली है उसका नाम क्या बता दिया? भूमध्य रेखा। इसके बाद एक चीज और है, अब देशांतर क्या होती है? ये तो हो गई अक्षांश रेखाओं के बारे में। देशांतर क्या होता है? देशांतर रेखा, और इनका क्या काम था, क्या इनकी जरूरत थी? मैं थोड़ा सा यहां से रब करूंगा, इसलिए आप स्क्रीनशॉट ले लो अगर लेना चाहते हो तो। मैं साइड में हो जाता हूं, स्क्रीनशॉट ले सकते हो।
देशांतर रेखा। हमने तरबूज खरबूज देखे हैं, ठीक है। तो खरबूज हम देखते हैं, खरबूज में ऊपर से नीचे की तरफ धारियाँ आती हैं, ठीक है। एक पॉइंट ऊपर होता है, एक पॉइंट नीचे होता है। जो अक्षांश रेखा बताई थी उन दो, उन दोनों, उनमें दो रेखाओं के बीच समान अंतर होता है, लेकिन देशांतर रेखाओं में दो रेखाओं के बीच समान अंतर नहीं होता। इनमें क्या होता है, इसमें दो रेखाएँ, ये मान लो ये एक पॉइंट है उत्तरी ध्रुव और ये है दक्षिणी ध्रुव, ठीक है। उत्तरी ध्रुव से एक लाइन आती है इस तरीके से और नीचे आकर दक्षिणी ध्रुव पे रुक जाती है। इसी तरीके से दक्षिण ध्रुव से आती है, ये इस तरीके से लाइन है। देखो अक्षांश रेखाओं में दो रेखाएँ इस तरीके से जा रही हैं, सीधी सीधी रेखाएँ हैं, समान दूरी है, उन्हें समान अंतर रेखाएँ कहते हैं, ठीक है। और इन रेखाओं को कहा जाता है ऊर्ध्वाधर रेखा। ग्लोब पर खींची गई उत्तर से दक्षिण की तरफ ऊर्ध्वाधर रेखा, ठीक है, ग्लोब पर खींची गई ऊर्ध्वाधर रेखा, ठीक है, ग्लोब पर खींची गई उत्तर से दक्षिण की तरफ ऊर्ध्वाधर रेखाएँ होती हैं, इन्हें क्या कहते हैं, देशांतर। पहले ही मैंने एक चीज आपके लिए बताई थी कि देशांतर रेखा में मैंने पहले द बनाया, द बनाने के साथ ही ऐसे ले जाना है तो उत्तर से दक्षिण की तरफ हो गई, उत्तर से दक्षिण हो गई। इसके साथ ही पहला क्वेश्चन क्या बनता है कि देशांतर रेखाएँ होती कहां पर हैं? देशांतर रेखाएँ उत्तर से दक्षिण की तरफ ऊर्ध्वाधर रेखाएँ होती हैं। इनके बीच में दूरी एक सिंगल पॉइंट से स्टार्ट होती हैं और नीचे एक पॉइंट पे आकर खत्म हो जाती हैं। जैसे तरबूज होता है, उसमें एक लाइन ऊपर से नीचे की तरफ आती है, फिर दूसरी आती है, तीसरी आती है, इस तरीके से अलग-अलग लाइनें आती हैं। तो ऐसे ही इस देशांतर रेखाओं के अंदर आती हैं, ठीक है। लेकिन देशांतर रेखाओं की संख्या कितनी होती है, मैं आपसे एक छोटी सी चीज पूछता हूं। ये 90 डिग्री का कोण है, 90 डिग्री का एंगल है। अगर मैं इस एंगल को ऐसे पूरा कर दूँ तो अब कितने का हो गया, 180, 90 का ये हो गया तो 180। अगर मैं इस एंगल को ऐसे पूरा कर दूँ तो कितना हो गया, 360।
ये 90 का है, पूरा 360 का है। इसका मतलब क्या है कि एक किसी पॉइंट से अगर हम प्रत्येक एंगल पर एक रेखा खींचें तो कितनी लाइनें खींच सकती हैं? एक सौ, सॉरी, तीन सौ साठ। कितनी लाइनें खींच सकती हैं? 360। तो ऐसे ही देशांतर रेखाओं में ऊपर एक पॉइंट से नीचे की तरफ आती है एक लाइन एक एंगल से, और हर एक एंगल से एक लाइन आती है, इसलिए 360 रेखाएँ ऊपर से नीचे की तरफ आई हुई हैं, ठीक है। और इन रेखाओं को क्या कहा जाता है? देशांतर रेखा। अगर क्वेश्चन आता है देशांतर रेखाओं की संख्या कितनी है, तो देशांतर रेखाओं की संख्या है 360। कितनी है? 360। इन देशांतर रेखाओं की जरूरत क्या थी? अक्षांश रेखाओं का जो काम था, अक्षांश रेखाओं का विशेष रूप से काम था जगह का बंटवारा करने के लिए हमने अक्षांश रेखाओं की जरूरत पड़ी थी, ठीक है। देशांतर रेखाओं की जरूरत किस लिए पड़ी थी? देशांतर रेखाओं की जरूरत पड़ी थी समय को बांटने के लिए, टाइम को बांटने के लिए। टाइम को कैसे बांटने के लिए? मैंने आपको बताया था, मान लो ये पृथ्वी है, इधर साइड से सूर्य का प्रकाश आ रहा है, इस साइड में दिन रहेगा, दूसरी तरफ क्या रहेगी? रात। अगर एक तरफ दिन है, दूसरी तरफ रात है, ठीक है, तो इसका मतलब यह है कि एक ही बार में पूरे वर्ल्ड का टाइम हम डिसाइड नहीं कर सकते, पूरे विश्व का टाइम अलग-अलग है और वो टाइम को किस तरीके से बांटा गया है। ये 360 रेखाएँ हैं। इन 360 रेखाओं में जब सूर्य के प्रकाश से सन अठारह सौ चौरासी में एक बैठक हुई थी और सहस सब पूरे विश्व की सहमति से अठारह सौ चौरासी में ग्रीनविच वेधशाला लंदन, अठारह सौ चौरासी में ग्रीनविच वेधशाला लंदन, ग्रीनविच वेधशाला लंदन, ग्रीनविच वेधशाला लंदन, ग्रीनविच वेधशाला लंदन में 1834 में एक बैठक हुई और बैठक के तहत यह माना गया कि लंदन में ग्रीनविच वेधशाला में इसे जीरो डिग्री देशांतर माना जाएगा, ठीक है। और लंदन ग्रीनविच वेधशाला लंदन कहां पर पड़ेगी? लगभग यहां पर, ठीक है। और यहां पर पड़ने पर यह डिसाइड किया गया कि भाई इससे अगर पूरब की तरफ चलेंगे तो पूरब की तरफ चलने पर टाइम घटेगा और पश्चिम की तरफ चलने पर टाइम बढ़ेगा। ये टाइम का घटना बढ़ना किस तरीके से डिसाइड किया गया? टाइम का घटना बढ़ना डिसाइड किया गया था सूर्य के प्रकाश पे। जैसे देखो, मान लो पृथ्वी इधर सूर्य है, इधर पृथ्वी है, ये पृथ्वी अपने अक्ष पर ऐसे घूमती है और घूमने के साथ साथ हमारी पृथ्वी एक देशांतर को पार करने में, मतलब हमारी पृथ्वी का एक देशांतर सूर्य के सामने इस तरीके से घूमने में चार मिनट का समय लगाता है, चार मिनट का समय लगाता है। तो इस तरीके से पृथ्वी घूमती है, इधर की तरफ समय घटेगा और इधर की तरफ समय बढ़ेगा, मतलब पूरब की तरफ समय घटेगा, पूरब की तरफ तो समय घटेगा और पश्चिम की तरफ समय, पश्चिम की तरफ समय बढ़ेगा। ठीक है, जो भी देश इस साइड में थे उनका टाइम घटने का और जो देश पश्चिम की साइड में थे उनका टाइम बढ़ने के हिसाब से निश्चित कर दिया गया। और जो भारत का मानक समय था, भारत का मानक समय लिया गया था, ये तो जीरो डिग्री देशांतर था, और भारत का मानक समय लिया गया था उत्तर प्रदेश में जगह है और जगह का नाम है नैनी, जगह का नाम है नैनी। नैनी है मिर्जापुर के अंदर, नैनी मिर्जापुर, और मिर्जापुर है प्रयागराज डिस्ट्रिक्ट के अंदर। नैनी मिर्जापुर प्रयागराज यूपी उत्तर प्रदेश। इससे भारत का मानक समय लिया गया, भारत का मानक समय जो लिया गया नैनी मिर्जापुर प्रयागराज यूपी। और ये देशांतर कितना था? ये देशांतर था साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर, साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर। ये समय ना, सॉरी, इधर साइड में बढ़ेगा और पश्चिम साइड में घटेगा, पूर्व साइड में बढ़ेगा और पश्चिम में घटेगा। साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर था भारत का मानक समय। ठीक है, अब मैंने बताया था कि पूरब की तरफ समय बढ़ेगा, साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर में जो हमारा समय हो जाता है, समय हो जाता है साढ़े पांच घंटे। साढ़े पांच घंटे कैसे होगा? एक देशांतर में चार मिनट बढ़ता है, ठीक है, तो साढ़े बयासी डिग्री में कितने बढ़ेगा? हम इसे बयासी को चार से करते हैं तो चार दूनी आठ और चार अट्ठे बत्तीस, ये हो गया तीन सौ अट्ठाईस मिनट। ठीक है, तीन सौ अट्ठाईस मिनट हो गई बयासी डिग्री की, और आधे डिग्री की दो मिनट और हो गई तो तीन सौ तीस मिनट हो गई। और तीन सौ तीस मिनट के हम घंटे बनाते हैं तो घंटे बनते हैं साढ़े पांच घंटे, पांच घंटे तीस मिनट। मतलब क्वेश्चन क्या आता है कि भारत का मानक समय अंतरराष्ट्रीय मानक समय से कितनी आगे है? साढ़े पांच घंटे। भारत का मानक समय कहां से लिया गया है? नैनी मिर्जापुर प्रयागराज यूपी। भारत का मानक समय किस देशांतर से लिया गया है? साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर। अंतरराष्ट्रीय मानक समय कहां से लिया गया है? ग्रीनविच वेधशाला लंदन। ग्रीनविच वेधशाला लंदन को अंतरराष्ट्रीय मानक समय के लिए कब निर्धारित किया गया? अठारह सौ चौरासी में। ठीक है, ये क्वेश्चन बनेंगे। इसके साथ साथ जो हमारी पृथ्वी है वो पश्चिम से पूर्व घूम रही है। जब पश्चिम से पूर्व हमारी पृथ्वी घूम रही है तो इसमें पश्चिम से पूर्व घूमने के अंदर पश्चिम से पूर्व घूमेगी और पश्चिम के से पूर्व घूमने के साथ साथ प्रत्येक एक घंटे को पार करने में, एक घंटे को पार करने में एक पंद्रह देशांतर घूम लेती है। क्वेश्चन क्या आता है कि हमारी पृथ्वी एक घंटे में कितने देशांतर घूम लेती है? पंद्रह। क्योंकि हमारे जो एक घंटे में टाइम होता है साठ मिनट का, और साठ मिनट कितने देशांतर चाहिए? जब एक देशांतर में चार मिनट होती है तो पंद्रह देशांतर। ठीक है, यहां तक क्वेश्चन क्या क्या बनेंगे एक बार क्विक रिवीजन ले लेते हैं बाकी सारे का। ठीक है, कि अंतरराष्ट्रीय मानक समय कहां से लिया गया है? ग्रीनविच वेधशाला लंदन से। भारत का मानक समय कहां से लिया गया है? नैनी मिर्जापुर प्रयागराज यूपी से। जब ग्लोब पर खींची जाने वाली उत्तर से दक्षिण की तरफ रेखाओं कहते हैं देशांतर, और पूर्व से पश्चिम की तरफ रेखाओं क्या कहते हैं? अक्षांश। ठीक है, अक्षांश रेखाओं की संख्या एक सौ उन्यासी, अक्षांशों की संख्या एक सौ अस्सी। जीरो डिग्री अक्षांश को कहते हैं विषुवत रेखा, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को कर्क रेखा, साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश को मकर रेखा, साढ़े छियासठ डिग्री उत्तरी अक्षांश को आर्कटिक रेखा, साढ़े छियासठ डिग्री दक्षिणी अक्षांश को अंटार्कटिक रेखा, नब्बे डिग्री उत्तरी अक्षांश को उत्तरी ध्रुव और नब्बे डिग्री दक्षिणी अक्षांश को दक्षिणी ध्रुव। ठीक है, एक बार आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो सारे का। साथियों, मुझे उम्मीद है आपको टॉपिक समझ में आ गया होगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.